हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं पंडित BalramPandey, हाजिर हूं चंद्र ग्रहण के विषय में बात करने के लिए। हम जानेंगे कि चंद्र ग्रहण का क्या प्रभाव होगा मेष से लेके मीन राशि तक के लोगों के लिए, और साथ में चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं दिखाई देगा, और साथ में सूतक आदि लगेंगे या नहीं लगेंगे, और साथ में गर्भवती महिलाओं के लिए किन नियमों का पालन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ये चंद्र ग्रहण कब लगने वाला है, किस समय लगने वाला है। तो ये चंद्र ग्रहण 5 may 2023 को लगेगा और ये रात्रि में आठ बज के चौवालीस मिनट से एक बज के दो मिनट तक रहने वाला है। परंतु ये चंद्र ग्रहण जो है इसका प्रभाव भारत में नहीं होगा, क्योंकि ये उप चंद्र ग्रहण है। बहुत खग्रास चंद्र ग्रहण होते हैं, आंशिक ग्रहण जो होते हैं, बहुत सारे पूर्ण ग्रहण होते हैं जो पूरी तरह से प्रभावी होते हैं, परंतु ये उप छाया ग्रहण कहलाएगा, उप चंद्र ग्रहण कहलाएगा। तो इसलिए इसका प्रभाव भारत में नहीं दिखाई देगा, आप नॉर्मली इसको नहीं देख पाएंगे। इसलिए भारत में इसका सूतक आदि भी नहीं लगेगा। वैसे चंद्र ग्रहण में 9 घंटे पहले सूतक लगता है, तो जिन देशों में चंद्र ग्रहण लग रहा है वहां यदि आप रह रहे हैं तो आपके लिए फिर सूतक आदि की मान्यता होगी। तो आइए हम जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से देश हैं जहां ये चंद्र ग्रहण लगने वाला है। तो यदि आप उन देशों में रहते हैं तो आप नियमों का पालन कर सकते हैं। यह ग्रहण रूस, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Afghanistan, Finland, Germany, Africa महाद्वीप, पाकिस्तान, चीन, मंगोलिया, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका एवं इनके मध्य देशों और अन्य कई देशों में भी दिखाई देने वाला है। परंतु भारत में आप जो सूक्ष्मदर्शी यंत्र होते हैं उनके द्वारा देख सकेंगे, परंतु खुली आंखों से ये नहीं दिखाई देने वाला है। और भारत में कोई भी नियम सूतक आदि नहीं लगने वाला है। और साथ में जो गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए भी कोई भी नियम लागू नहीं होगा। परंतु अच्छी बात यह है कि आप घर से बाहर जिस समय ग्रहण है उस समय ना निकलें और अपने हाथों से लोहों की चीज़ है, जो लोहन की चीज़ें हैं, चाहे कुंडी हो दरवाज़ा की या कोई भी चीज़ हो, उनको ना छुएं।
और चंद्रमा की जो रोशनी है वो आपके घर में प्रवेश ना करें, इसलिए पर्दे वगैरह आप लगा सकती हैं। और साथ में बाहर वॉक करने जैसे बहुत लोग जाते हैं रात में, तो ना जाएं। और साथ में थोड़ी जब चंद्र ग्रहण हो रहा हो उस समय आपको भगवान का जप करना चाहिए, मंत्रों का, जो भी भगवान के मंत्रों का जप करें जो भी आपसे बनता हो, और पाठ भी कर सकते हैं। इससे संतान के लिए और आपके लिए, घर के लिए सुख शांति की प्राप्ति होती है और संतान के लिए सुरक्षा होती है। तो इन नियमों को यदि आप पालन करती हैं तो आपके लिए और भी बेहतर है। वैसे विशेष रूप से ये लागू नहीं होने वाला है। और अब हम जान लेते हैं कि वो कौन सी राशियां हैं जिनके लिए ये चंद्र ग्रहण बहुत अच्छा साबित होगा, जिनके लिए ये चंद्र ग्रहण एक कहा जाए तो अच्छा मौका कहा जाएगा। कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके लिए चंद्र ग्रहण धन लाभ कराने वाला है, साथ में आपके वैवाहिक जीवन लव लाइफ में बहुत अच्छे सुधार होने वाले हैं और देखा जाए तो ये चंद्र ग्रहण आपके लिए लाभदायक सिद्ध होने वाला है। तो आइए जान लेते हैं वो कौन सी राशियां हैं जिनके लिए चंद्र ग्रहण अच्छा होगा और किनके लिए सावधानी बरतने की जरूरत है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं वो कौन सी राशियां हैं जिनको सावधानी बरतनी चाहिए। तो सबसे पहली राशि है मेष, मिथुन, कर्क, कन्या, तुला, वृश्चिक, कुंभ और मीन। इन राशियों को सावधान रहने की जरूरत है। और साथ में हम लास्ट में उपाय भी जानेंगे कि वो कौन से उपाय हैं जिन्हें करके इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आप बच सकते हैं। और अब हम जान लेते हैं वो कौन सी राशियां हैं जिनके लिए चंद्र ग्रहण आर्थिक लाभ और कई तरह के लाभ लाने वाला है। तो सबसे पहली राशि है वृष, सिंह, धनु और मकर राशि। ये चार राशियां हैं जिनके लिए ये चंद्र ग्रहण बहुत अच्छा साबित होने वाला है। तो आप तैयारी बना लीजिए खुशियां मनाने की। और साथ में अब हम जान लेते हैं उपाय आपको क्या करना चाहिए जिनके लिए चंद्र ग्रहण अच्छा नहीं है। तो उनको एक तो भगवान शिव की आराधना करिए, भगवान शिव के मंत्रों का जप करिए, ओम नमः शिवाय का जप करिए। साथ में चंद्र के मंत्रों का भी जप कर सकते हैं। और सबसे छोटा मंत्र है ओम सोम सोमाय नमः, ये मंत्र चंद्रमा का आप जप सकते हैं। और साथ में जब चंद्र ग्रहण पूरा हो जाए और सुबह स्नान आदि करके, क्योंकि ये रात्रि में चंद्र ग्रहण लगता ही है हमेशा रात्रि में ही, तो ये एक बजे ख़त्म होगा, तो आप प्रातःकाल स्नान आदि करके और जैसे शक्कर हो गई, दूध हो गया, चावल हो गया, सफ़ेद वस्त्र हो गए, यदि आपकी समर्थ हो तो चांदी हो गया, इन वस्तुओं का आप दान कर सकते हैं। इससे इस चंद्र ग्रहण का जो प्रभाव है आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छा कहलाएगा और जो इसके गलत परिणाम हैं वो कम हो जाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।